यहां पर क्या करते है एक तो यह प्रोजेक्टर इसके यूज नहीं हो रही कहीं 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 नहीं यूज कर रहे है तो अगर कहीं नहीं यूज कर रहे हैं इसको यहां से क्लीन कर देते हैं यहां पर इसकी ज़रूत नहीं है दूसरी चीज जब हम यह यूज कर रहे हैं लाइक यह टाइप पास करेंगे तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा इसको कुछ ऐसे पास करना पड़ेगा ब्रैकेट के अंदर एरो फंक्शन अलाओ करता है आपको कि अगर सिंगल एलिमेंट है तो आप डारेक्ट लिख दीजिए बट अगर आप उसका टाइप लिख रहे हैं तो उसको ऐसे ब्रैकेट में लिखना पड़ेगा और यूजर एग्जिस्ट के अंदर हमने आल्रेडी टाइप लगा रखता है कि इमेल कैसी होगी स्ट्रिंग होगी यहां कुछ नहीं चेंज करना है रिटर्न होकर के जो भी वैल्यू आएगा स्टेटस आएगा स्टेटस जो में चलता हूं यहां पर स्टेटेश की आगे क्या लगा सकता हूं लगा सका हूं फ़र डिपेंट करता है आपको स्टेश्रपां लगा Cake तो आपने का कि यह स्ट्रिंग टाइप क्यों होनी चाहिए तो फाइनली हमने यूजर का राउट अपना पूरा कम्प्लीट कर लिया है कितना कम्प्लीट कर लिया है एक यूजर हमारे पास रजिस्टर कर सकता है यस रजिस्ट्रेशन कर रखा है अगर तो वह अपने आपको एक ट कर सकता है लेकिन इसके लिए उसको ये टोकन चाहिए होगा ऐसे गट करेगा तो अनाथकर चैटरôm किया करेंगे इस की टोकन करेंगे इस टोकन को वह घेडर में भेजेगा इस token को वह header में भेज़ेगा तो वह अपना record गेट कर सकता है और हर जगह भेज़ेगा यह जब यह authorization token इसको हर जगह भेज़ेगा है यह authorization token उसको यह यह अपडेट करना है अपनी डीटेल तो जब उसको क्या करना है यहां से कॉपी कर लूँगा यहां अपडेट में यहां पे भेज़ेगा इमेल हम अपडेट नहीं कर रहे हैं भेजने की कोई जरूरत भी नहीं है ठीक नाम हम अपडेट कर रहे हैं हमने का वन a b c d e t भेज दिया यूजर अपडेट हो गया वापस से गेट कर लेते हैं यह फंक्शनलिटी हमारी कंप्लीट हो गई है नाम अपडेट हो गया अब हम चल रहे हैं क्विज वाले राउट की तरफ और क्विज पर काम करें ठीक चलिए